नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार अश्विन माह की पूर्णिमा के बाद कार्तिक माह की शुरुआत होती है। कार्तिक माह हिंदू पंचांग का आठवां महीना होता है, जो कि पूजा पाठ व्रत के लिए विशेष माना जाता है। कार्तिक माह में देव उठनी एकादशी, तुलसी विवाह, दीपावली, गोवर्धन पूजा और महापर्व छठ जैसे कई व्रत एवं त्यौहार पड़ते हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2023 में कार्तिक माह कब है, कब शुरू होगा और कब समाप्त होगा, अमावस्या कब है, पूर्णिमा कब है और कार्तिक माह के नियम क्या हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी व्रत एवं त्योहारों की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। कार्तिक माह को सबसे श्रेष्ठ माना जाता है। मान्यता है कि कार्तिक माह जैसा पवित्र और श्रेष्ठ कोई माह नहीं है। इस माह में किया गया व्रत, पूजा, मंत्र और दान से पुण्य की प्राप्ति होती है। मान्यता है कि इस माह जो भी व्यक्ति पवित्र नदी में स्नान करते हैं और पूरे माह दीप प्रज्वलित करते हैं, उनके सभी कष्टों का नाश होता है। मान्यता है कि चतुर्माह का सबसे प्रमुख माह कार्तिक माह है। कार्तिक माह में ही देवोत्थान एकादशी पर भगवान विष्णु चार माह की निद्रा के बाद जागृत होते हैं। इस महीने में भगवान विष्णु के साथ तुलसी जी की पूजा का भी विशेष महत्व है। कार्तिक माह में तुलसी और शालिग्राम का विवाह आयोजित किया जाता है। कार्तिक माह में गंगा स्नान, दीपदान, यज्ञ और अनुष्ठान पुण्य फल प्रदान करने वाले माने गए हैं। कार्तिक माह में ही धनतेरस, दीपावली, छठ और कार्तिक पूर्णिमा जैसे महत्वपूर्ण त्यौहार पड़ते हैं। कार्तिक माह में श्रीहरि मत्स्य अवतार में रहते हैं, इसलिए इस महीने में भूलकर भी मछली का सेवन नहीं करना चाहिए। कार्तिक माह में बैगन खाना भी अशुभ माना गया है। इसके साथ ही कार्तिक माह में चीरे का उपयोग भी करना वर्जित माना गया है। कार्तिक माह में दही का सेवन नहीं करना चाहिए। मान्यता है कि कार्तिक माह में दही का सेवन करने से संतान के लिए अशुभ माना गया है। कार्तिक माह में शरीर पर तेल लगाना वर्जित माना गया है। आप केवल नरक चतुर्थी पर एक दिन तेल लगा सकते हैं। इस माह उड़द, मूंग, मसूर, मटर, चना और राई आदि का सेवन भी वर्जित माना गया है। कार्तिक माह के पूरे माह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर किसी पवित्र नदी या सरोवर में स्नान करना चाहिए। अगर संभव ना हो सके तो घर पर ही नहाने के पानी में गंगा जल मिलाकर स्नान कर सकते हैं। इसके साथ ही पूरे महीने प्रतिदिन संध्या में तुलसी के पास दीपक प्रज्वलित करना चाहिए। इस माह में दीपदान का विशेष महत्व है। किसी नदी या तालाब में आटे से बना दीपक भी जलाकर छोड़ सकते हैं। कार्तिक माह में भागवत गीता का पाठ करना बेहद शुभ माना गया है। इसके साथ ही कार्तिक माह में जमीन पर नहीं सोना चाहिए। साल 2023 में कार्तिक माह का प्रारंभ होगा 29 अक्टूबर 2023 दिन रविवार को और समाप्ति होगी 27 नवंबर 2023 दिन सोमवार को। कार्तिक अमावस्या है 13 नवंबर 2023 दिन सोमवार को और कार्तिक पूर्णिमा है 27 नवंबर 2023 दिन सोमवार को। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।